राधे राधे फ्रेंड्स मैं पुनीता अपने चैनल में आपका स्वागत करती हूँ कैसे हैं आप मुझे कमेंट करके जरूर बताईएगा पर मुझे पूरा यकीन है कि आप बिल्कुल ठीक हैं और सामके चार बज रहे हैं फ्रेंड्स मैं चबी के बाल बना रही हूँ गर्मी बहुत लग रही है वो बाल खोल के ही घूम रही थी पर मैंने उससे बोला कि चबी आओ पहले मैं तुम्हारा बाल बना देती हूँ क्योंकि वो बाल नहीं बधवाती है बहुत नाटक करती है बाल बधवाने में खूले बाल में ही घूंती है, उसे पता नहीं क्यों बहुत अच्छा लगता है, वो बधवाना बाल नहीं चाहती है, मैं जब भी उसके बाल बानती हूँ तो वो खोल देती है, उसे खूले बाल ज्यादा पसंद है, और अभी मैं छट पर आ गए थी कपड़े उतारने, कपड लग रही थी, इसलिए मैं छबी से बोल लही थी, कि छबी जो खिड़की है, खिड़की का पला है, वो मेरी तरफ कर दो, क्योंकि जब खिड़की का पला है, उसे हम थोड़ा तिर्चा करते हैं, तो ये पूरी चेयर तक हवा बहुत अच्छे से आ जाती है, और अभी छबी मेरे साथ मिलके जो बेट सीट है, उसे फोल करा रही है, कि ममी दीजिए मैं एक साइड में मैं पकड़ लेती हूँ, दूसरे साइड में आप पकड़ लीजिए, ये अच्छे से फोल्ड हो जाएगा, और मैं सारी जितनी भी मैंने कपड़ों को वास किया था, वो सारी कपड को साम कोई फोल्ड करके अलमारी में लगा देती हूँ, अगर मैं कपड़े रखती जाओंगी तो काफी कपड़े हो जाएंगे, इसलिए मैं जो भी डेली कपड़े में वास करती हूँ, वो सारी कपड़ों को मैं फोल्ड करके अलमारी में लगा देती हूँ, इससे घर भी बिवस्तिस लगता है अगर कपड़े इधर उधर रहते हैं तो गुद्ध लगता है कि बिल्कुल घर साफी नहीं है इसलिए मैं कपड़ों को डेली फोल्ड करके उन्हें आलमारी में लगा देती हूं और अभी मैं किचन में आ जाओंगी किचन में जो थोड़े बहुत बरतन है मैं उन्हें साफ कर लूँगी वैसे तो मैंने लंच के बरतन साफ कर लिये थे ये थोड़े से बरतन थे जैसे बच्चों ने जो पानी पिया था वही सब ग्लास थे ज्यादा बरतन नहीं थे अभी इवनिंग का समय है तो मैं चाय बना लेती हूं अब कुछ हलका साही ना कर दीजिएगा जिससे कि मैं जो भी निव वीडियो अप्लोड करूंगी तो उसके नौटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे फ्रेंड्स हम निव यूटूबरों को भी आप मौका दीजिए कि हम भी कुछ कर सके और जैसे बड़े यूटूबर होते हैं तो वो कोई भी आइडल लिखने में उतना टाइम हमें भी लगता है तो प्लीज फ्रेंड हमें भी मौका दीजिए हमें भी कुछ करना है पर आपके सपोर्ट के बिना कुछ भी नहीं हम कर सकते तो प्लीज फ्रेंड हमें भी सपोर्ट करिए जैसे आपने फेमस यूटूबर को सपोर्ट कि या कभी ना कभी वो भी न्यू यूटूबर जरूर रहे होंगे, तो आपने उन्हें सपोर्ट किया, तो आगे बढ़े हैं, तो फ्रेंड हमें भी सपोर्ट करिए, हमें भी आगे बढ़ना है, प्लीज फ्रेंड हमें आपके सपोर्ट की जरूरत है, और अभी मैंने चाय बना दिया है और नमकीन मैंने ले लिया है इसमें मैं कटा हुआ प्यास डाल दूंगी और जितना तीखा पसंद करते हैं उतनी आप हरी मिर्च ले सकते हैं मैंने दो हरी मिर्च काटी है और नीबू मैं इसमें डाल दूंगी हलका सा नमक और एक चम्मच मैंने सरसो का तेल दिया है और सभी को मैं mix कर दूँगी ये बहुत tasty लगता है friends आप इसे try जरूर करिएगा बहुत ही कम समय में तुरन तयार हो जाता है और हलकी पुलकी भूग जब लगे आप इसे खा सकते हैं जटपट तयार हो जाने वाला नासता है ये और ये बहुत चटपटा होता है इसका taste भी का महाभारत देख रहे हैं कुछ दिन और आएगा महाभारत क्यूंकि लास्ट का सीन ये चल रहा है और वही हम सब मिलके साथ में देख रहे थे इनका ये सर्ट रह गया था मसीन में डालना तो मैं उसी को धुल रही थी ये एक ही था तो मैंने सुचा कि मैं इसे हाथ से ही धो करती हूं गर्मी का समय है तो ये आसानी से राद भर में सूख जाएगा तो मैं वही धुल के फैला रही थी और अब बाकी का काम तो मैंने कर लिया है नास्ता वगारा बच्चों को करा दिया है और अब मैं पौधे साम हो गया है तो मैं इस समय पौधू में पानी डालती पर साम होते होते जो मट्टी है पूरी सूख जाती है पानी बिल्कुल सूख जाता है उसमें से क्योंकि गर्मी बहुत जादे पड़ रही है अभी सिर्फ रोज में से फ्लावरिंग हो रही है बाकी जो सारे प्लांट है उनमें अभी किसी में फ्लावरिंग नहीं हो रही है मै मैंने बच्चों को नास्था करा दिया, उन्हें दूप दे दिया है, और अभी मैं दिया जलाओंगी, बाकी के सारे काम मैंने कर लिये हैं, गर्मी भी इतना ज़ादा हो रहा है कि किचन में जाने का मन ही नहीं कर रहा है कि जाके खाना बनाए, पर खाना तो बनाना है, देखत सब बार दिन नहींक पानी नहीं आ रहा है तो को वाली गर्मी जो परदास नहीं हो रही है पर चली लाइट की भी कटोती बहुत जादा कर दे रहे हैं लोग गर्मी से जादा तो लाइट कर जा रहा है जा किया जाएगा रुपेज दाहर है चलिता पर साब मार्केट चली गई है और मैं भी जल्दी खाना बना लिए क्योंकि क मैं इस समय रहना तो बहुत ही डिफिकल्ट काम है किसी तरीके से खाना इस गर्म में बन जा रहा है वो बहुत ही बड़ा काम है कि खाना बन जा रहा है पर जल्दी ही में बना लेती हूं खाना बनाने में रोटी में बार में बिली बना लेती हूं जब हस्बिन आते हैं बार लोग को सर्जिस करूंगी कि आप लोगी पानी पीते रहें और बच्चों का केर स्वाइब और चरू काम करने साम हो गया है दिया जलाना है अब दिया जला लेती हूँ फिर मैं खाना बनाने की तयारी करूँगी और मेरे इस वीडियो को पूरा बाच करिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा मेरे वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और बिल आइकन का बटन दबाना बिलकुल मत भूलिएगा जिससे कि मैं जो भी वीडियो अप्लोड करूँगी उसकी नौटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहेंगे तो अब मैं जाती हूँ दिया जलाने दिया जला के आप लोग से मिलती हूँ और अभी मैं आ गई हूँ साम की पूजा करने मैं पहले मंदिर में दिया जला लेती हूँ फिर वहां आर्ती जब हो जाती है मैं आर्ती कर लेती हूँ तब फिर मैं जो बाकी के दिये होते हैं तुलसी मा को और बाहर के जिसे की गेट पे मैंने दिया रखा एक तुलसी मा को रखा और एक सनी देव को रखती हूँ, वो सभी मैं रख दूंगी, गेट पे गनेज जी है, मैं उनहीं को आरती दिखा रही हूँ, आज मैं चिकन बनाने जारही हूँ क्योंकि हज़मन चिकन लेकर आ गये थे, तो मैंने उसकी तैयारी कर लिया है मैंने प्याज कट कर लिया है लहसन मैंने छिल लिया है और चार लाल मिर्च है और चार या पांच हरी मिर्च मैंने ले लिया है उन सभी को मैंने अच्छी तरीके से वास करके मैंने उने छिल के काट लिया है और अभी मैं कुकर को गर्म कर रही हूँ कुकर गर्म हो गया है इसमें मैंने तेल डाल दिया है और तेल गर्म होने का इंतिजार कर रही हूँ जब तेल अच्छी तरीके से गर्म हो जाएगा तो मैं इसमें दो तेज पत्ता डाल दूँगी तोड़कर और दो लॉंग डालूँगी और गोल मरिज डालूँगी आधा चमस जीरा ये सुखी मसाले मैं इसमें डाल दूँगी और डाल चीनी का एक टुकड़ा भी मैंने इसमें डाला है और इसे बस में दो सेकेंड मैं इसे भूनूँगी जब खड़े मसाले भून जाएंगे तो मैं इसमें जो लहसुन और लाल म प्रश्चे उसे डाल दूंगी और इसे भी भून दूंगी जब तक कि यह गोल्डन कलर का ना हो जाए इन्हें चला चला कर मैं भूनूंगी कुछ इस तरह से हिलाती रहूंगी बार-बार कल्ची से मतलब जो मैंने लेसोनगरा डाला है उसे लगातार हिलाती रहूंगी ताकि कि यह चारोो तरब से अच्छी तरीके से जो है गोल्डन ब्राउन हो हो जब गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो मैं इसमें प्याज एड़ कर दूंगी आधा किलो चिकन है तो मैंने आधा किलो ही प्याज लिया है क्योंकि मैं दो प्याजा चिकन बना रही हूँ तो इसके लिए जितना चिकन होता है उतना ही मैं प्याज भी लेती हूँ और इसे भी मैं थोड़ा सा नमक डाल दूँगी ताकि जितने ये प्याज है वो सौफ्ट हो जाए और नमक मैं अभी इसमें डाल देती हूँ बाद में मैं नमक नहीं डालती हूँ जितना भी स्वाद के अनुसार होता है वो नमक मैं इसी समय डाल देती हूँ और फिर मैं इसे अच्छी तरीकी से चला चला कर भूनूंगे प्याज को और धक के भूनूंगे कि थोड़े ये सौफ्ट हो जाएंगे फिर मैं इसमें चिकन एड़ करूंगी अब मैंने एक खड़ा लेसन डाला है फ्रेंड्स वो मेरे हजबन को बहुत पसंद है और चिकन औ पसंद है और ये देखे फ्रेंड्स ये मसाले हैं मैंने गरम मसाला लिया है हल्दी पाउडर और कस्मीरी लाल मिर्च पाउडर मैं इन सभी को इसमें डाल दूंगी और अच्छी तरीके से मैं चला कर भूनूंगी प्याज गलने तक मैं इसे धख़़ग करके भूनूंगी और जो गैस का फ्लेम है फ्रेंड्स उसे मैं बिल्कुल लो कर दूंगी क्योंकि चाहे मटन बनाईए या आप चिकन बनाईए तो लो फ्लेम पे ही वो धीमी धीमी जब भुनती है तो उसका टेश्टी कुछ और होता है बहुत टेश्टी बनता है अग्ये देखे फ्रेंड् चिकन बहुत टेश्टी बनी थी बच्चे भी अच्छे से खाए उन्हें भी अच्छा लगा तीखा मैंने जादा नहीं किया था और यह बहुत टेश्टी बना था अगर आप नॉन्विश खाते हैं तो फ्रेंड्स इसे एक बार आप जरूर ट्राई करिएगा ये दिखी फ की स्मेल बहुत ही अच्छी आ रही थी हम अब डिनर कर लेते हैं और आज का ब्लॉग यहीं तक था मिलते हैं नेक्स्ट अच्छी सी वीडियो में थाइंक्स पर वाचिंग फ्रेंड्स बाई बाई गुड नाइट